Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत अच्छी वैकेंसीज आई हुई हैं, इस वीडियो में हम डिटेल्स कवर करने जा रहे हैं। प्योरली गवर्नमेंट जॉब है, PERMANENT पोस्ट है 3896, 3800 से ज़्यादा पोस्ट हैं। ग्राम विकास अधिकारी, इस पोस्ट पर भर्ती की नोटिफिकेशन जारी की गई है। एलिजिबिलिटी एसेंशियल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट है, एनी ग्रेजुएट किसी भी सब्जेक्ट से स्नातक की डिग्री ली हुई है, ग्रेजुएशन की है किसी भी सब्जेक्ट में बैचलर डिग्री, और इसके साथ में कुछ और अगर एक रिक्वायरमेंट है तो वो हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बट एसेंशियल क्वालिफिकेशन है मिनिमम ग्रेजुएशन। सैलरी अच्छी ऑफर होगी क्योंकि अधिकारी के पोस्ट हैं, ऑफिसर्स की पोस्ट है, तो सैलरी अच्छी ऑफर की जाएगी। आगे बढ़ते सारी डिटेल्स हम कवर करते हैं। कुछ इस तरीके से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की गई है, 12 पेजेस की है, 12 पेजेस की है। ग्राम विकास अधिकारी गैर अनुसूचित से क्षेत्र में 3222 और अनुसूचित क्षेत्र में 674, तो टोटल 3896। तो यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र में क्या डिफरेंस रहेगा, एप्लीकेशन कहाँ पर डाली जा सकेगी। बड़े नंबर पे जब भी recruitment आती है तो सबसे बड़ी क्वेरी होती है कि बाहर के स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर एप्लीकेशन डाल सकेंगे या नहीं डाल सकेंगे। तो ऐसा भी एक क्लू इस एडवर्टीजमेंट पीडीएफ में दिया गया है, तो उसको हम डिस्कस करेंगे कि बाहर के कैंडिडेट एप्लीकेशन डाल सकते हैं या नहीं। सबसे पहले एसेंशियल क्वालिफिकेशन नोटिफिकेशन कहाँ से जारी की गई है। नोटिफिकेशन जारी की गई है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर की तरफ से। तो, अ, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से। पोस्ट का नाम यहाँ पर फ्रंट में आप देख रहे हैं, ग्राम विकास अधिकारी सीधी भर्ती 2021। डेट दी गई है 6 सितंबर 2021 की। नोटिफिकेशन आप कहाँ पर देख सकते हैं, वीडियो को आप एंड तक देखेंगे तो आपको मैं इंपॉर्टेंट जितनी भी पॉइंट्स हैं कि नोटिफिकेशन कहाँ पर मिलेगी, किस तरीके से देखनी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन वन बाय वन अपने वीडियो में करते चली जाती हूँ। आवेदन की प्रक्रिया हम देखते हैं। सबसे पहले एसेंशियल क्वालिफिकेशन को चेक करेंगे और सैलरी को, परीक्षा शुल्क को भी चेक करते हैं। पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता, educational qualification and eligibility criteria check करने के लिए पेज नंबर 8 पर आपको आना है। स्नातक या सरकार द्वारा उसके समतुल्य घोषित अर्हता, तो ग्रेजुएशन या बैचलर डिग्री या स्नातक या उसके इक्विवेलेंट कोई अगर डिग्री है। और साथ में अब और में कई सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, अगर आपके पास पहली डिग्री नहीं है तो दूसरी होनी चाहिए, दूसरी नहीं तो तीसरी, तो इनमें से चार ऑप्शंस दिए हैं, चार में से कोई एक होनी चाहिए स्नातक के साथ में। तो वन बाय वन देखते हैं। तो पहला है कि भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग के नियंत्रणाधीन department of electronics accreditation government of India DOEACC द्वारा ओ लेवल या उच्च स्तर सर्टिफिकेट। तो इन शॉर्ट डोएक से किसी ने अगर ओ लेवल या एबव लेवल की सर्टिफिकेट ली हुई है, पास किया हुआ है, तो वो ग्रेजुएशन के साथ में तो वो एप्लीकेशन डाल सकते हैं। या फिर computer operator and programming assistant या data preparation and computer software course का प्रमाण पत्र।
व्यावसायिक प्रशिक्षण योजना के राष्ट्रीय परिषद या राज्य परिषद स्टेट काउंसिल के अधीन जो आते हैं उनसे computer operator and programming assistant COPA या फिर DPCS का कोर्स किया होना चाहिए प्रमाण पत्र। अगर ये भी नहीं है तो थर्ड ऑप्शन दी हुई है, भारत में विधि द्वारा स्थापित विद्या विश्वविद्यालय या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन में डिप्लोमा, अगर ये भी है आपके पास तो भी एप्लीकेशन ग्रेजुएशन के साथ में ये थर्ड वाली डिग्री है तो एप्लीकेशन डाली जा सकती है। अगर ये सब नहीं है तो फोर्थ में है, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त एक पॉलिटेक्निक संस्थान से कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में डिप्लोमा, तो ये होनी चाहिए। या फिर राजस्थान नॉलेज कॉरपोरेशन लिमिटेड के नियंत्रण में वर्धमान महावीर खुला विद्यालय विश्वविद्यालय कोटा द्वारा आयोजित Rajasthan state certificate in information technology course का प्रमाण पत्र। तो यहाँ पर चार ऑप्शन, एक दो तीन चार पाँच ऑप्शन दिए हुए हैं। तो ग्रेजुएशन के साथ में इन पाँच में से कोई भी एक अगर आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट है, प्रमाण पत्र है, तो आप यहाँ एप्लीकेशन डाल सकेंगे। तो इस पॉइंट को अच्छी तरीके से समझ लें। एप्लीकेशन फ़ी ऊपर दी हुई है, सैलरी भी हम डिस्कस कर लेंगे। वेतनमान में यहाँ पर मेंशन किया गया है, राज्य सरकार द्वारा दे सातवें वेतन आयोग के अनुसार ग्राम विकास अधिकारी का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल सिक्स निर्धारित है। तो मोस्टली पे लेवल सिक्स में forty seven thousand, fifty thousand के अराउंड ग्रॉस सैलरी बनती है अगर सभी अलाउंसेस दिए जाएं तो। इसके बाद यहाँ पर अन्य शर्तें अच्छी तरीके से पढ़ना है कि पहले प्रोबेशन पीरियड मीन्स परिवीक्षाधीन प्रशिक्षु ट्रेनिंग पीरियड, ट्रेनिंग पीरियड में रखा जाएगा। उसके समय के अवधि के दौरान, परिवीक्षा की अवधि के दौरान मासिक नियत पारिश्रमिक ऐसे दरों पर संदत किया जाएगा जो सरकार द्वारा समय समय पर नियत की जाए। दो वर्ष की परिवीक्षा अवधि के लिए की जाएगी। तो सबसे पहले तो जो है दो साल के लिए प्रोबेशन पीरियड में रहेंगे, ट्रेनिंग ट्रेनिंग में रहेंगे। उस दौरान फिक्स सैलरी दी जाएगी, पे स्केल नहीं दी जाएगी और ये फिक्स की जाएगी गवर्नमेंट के द्वारा और दो साल के लिए प्रोबेशन पीरियड रहेगी। तो उस समय वे, विशेष वेतन आदि देय नहीं होंगे। तो ये पॉइंट आपको नोट कर लेना है। इसके बाद मतलब प्रोबेशन पीरियड ओवर होने के बाद ही आपको पे स्केल का लाभ मिलेगा, पे स्केल के हिसाब से सैलरी दी जाएगी प्रोबेशन पीरियड के बाद में। नेक्स्ट पे पॉइंट है age limit, eight minimum eighteen years and maximum forty years. But जो नॉर्म्स के हिसाब से अन्य कैटेगरी के कैंडिडेट्स को एज में रिलैक्सेशन दी जाती है वो यहाँ पर भी लागू होगी। जनरल कैंडिडेट जो है वो फोर्टी इयर्स तक के ऐसे कैंडिडेट एप्लीकेशन डाल सकेंगे।
लास्ट डेट कैसे रहने वाली? टेन सितंबर से इसकी परीक्षा शुल्क सहित ऑनलाइन आवेदन पत्र दिनांक 10 सितंबर से। तो 10 सितंबर से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगी जो 9 अक्टूबर 2021 तक जारी रहेगी। ये वीडियो 8 सितंबर को बनाई जा रही है, अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन की लिंक जारी नहीं हुई है। 10 सितंबर से ऑनलाइन एप्लीकेशन की लिंक आप वेबसाइट पर चेक करें। 9 अक्टूबर 2021 तक फिलहाल इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट होगी। इसके अलावा फीस, परीक्षा आयोजन की प्रक्रिया, ग्राम विकास अधिकारी के पदों पर सीधी भर्ती हेतु परीक्षा दो चरणों में की जाएगी, प्रथम चरण में और द्वितीय चरण में। ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से दी हुई हैं। एक क्वेरी आपकी रहती है कि बाहर के कैंडिडेट एप्लीकेशन डाल सकेंगे या नहीं। पेज नंबर टू आपको रीड करना होगा। इसके नोट में जो फर्स्ट पॉइंट है, राजस्थान राज्य से भिन्न अन्य राज्यों के अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को सामान्य वर्ग का अभ्यर्थी माना जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि बाहर के कैंडिडेट भी एप्लीकेशन डाल सकेंगे, लेकिन उनको रिजर्वेशन की बेनिफिट नहीं मिलेगी, वो जनरल कैटेगरी में, सामान्य कैटेगरी में आकर एप्लीकेशन डाल सकेंगे। फिर भी इस पॉइंट को आप अपने लेवल से भी वेरीफाई कर लें। नोट में जो फर्स्ट पॉइंट है इसके हिसाब से ये मीनिंग निकाला जाता है, निकाला जा सकता है कि बाहर के कैंडिडेट की एप्लीकेशन भी एक्सेप्ट की जाएगी, बट उन्हें रिजर्वेशन की बेनिफिट नहीं दी जाएगी। अब यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी लिखी हुई है पेज नंबर टू पर ही, एप्लीकेशन फ़ी भी चेक की जा सकती है। परीक्षा शुल्क, आवेदक अपनी श्रेणी के अनुरूप निम्नानुसार परीक्षा शुल्क के लिए, तो जो जनरल कैटेगरी के लिए फोर फिफ्टी रुपीज़ है और बाकी जो यहाँ पर डिटेल्स दी हुई हैं अच्छी तरीके से, राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर के श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, तो ये पूरी डिटेल एप्लीकेशन फ़ी की दी गई है। हाईएस्ट फ़ी जो है वो है four fifty rupees for making application. इसकी ऑफिशियल वेबसाइट देख लेते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर मैंने विजिट किया, recruitment एडवर्टीजमेंट में अभी नहीं आया। यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ में आप चेक करते रहें। यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ में आ, एक यहाँ पर क्लिक करते जाएं तो यहाँ पर ही आपको नज़र आएगी लेटेस्ट न्यूज़ में। यहाँ पर क्लिक करते आप चले जाइए तो यहाँ पर ही वो आने वाली है नोटिफिकेशन। काफ़ी सारे आ रहे हैं यहाँ पे वन बाई वन, मैं इसलिए आपको दिखा रही हूँ क्योंकि फ़िलहाल यहाँ पर ही वो नोटिफिकेशन है। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी, फायर ऑफिसर एंड इसकी आ रही है इसी तरीके से। यहाँ पर आपको नजर आ रहा है village development officer 2021 detailed recruitment advertisement, तो इस पर आपको क्लिक करना है। ये क्लिक करते ये पेज ओपन होती है। यहाँ पर नीचे नजर आ रहा है village development officer 2021 detailed recruitment advertisement, तो इसको आप क्लिक करेंगे तो पीडीएफ ओपन हो जाएगी, लिंक भी जारी कर दी जाएगी। आप सभी को best wishes, thank you very much.